दोस्तों अजय देवगन फिल्म उनिस्टिक एक बहुत बड़े सुपर स्टार है उनकी कई मुवी आप यो बोल सकते हैं ब्लॉक बस्तर साबित हुई है और हमेसा से उनके फैन जो है उनकी मुवी का इंचिजार करते रहते हैं जैसे कि आप देखेंगे ताना जी सिंगम काफी पिच्छरें उन्होंने हर तरह का रूल किया है जैसे एक्शन मुवी हो या यू बल सकते हैं कि रोमांटिक मुवी हो हर मुवी और हिट लिये द्रिश्यम के बारे में आप जानते ही है लेकिन अभी 2024 मुवी के कई मुवी जो है पाइपलाइन में है जो की आने वाली ह जैसे 2024 माने वाली मुवी है जैसे और हमें कहां दम था सिंगम 3, रेड 2, गोलमाल 5, आप देखिए सन अफसादार 2 आएगा देदे प्यार दे 2 भी आ रहा है और मैदान ये बहुत सी पिक्चर उनकी पाइपलाइन में है लेकिन रेड 2 से जोड़ी कोई बड़ी ख़बर आ और इस ख़बर को मैं अपने इसी वीडियो में बताओंगा लेकिन उससे पहले अगर आपने अपने दोस्तों अपने भाई के चैनल को सबस्काइब में किया तो सबस्काइब जरू करें दोस्तों के साथ शेयर करें लाइक करें और कमेंट करते रहें मैं हमेशा बोलता लेकिन इसके पहले मैं बता दू कि इसके पहले जो एक्टर से उन्होंने फाइनलाइज करें वारी कपूर इसमें उनके मजद्यों का पोजिट काम करने वाली हैं और जो पोडूसर डिरेक्टर से मिराज कुमार गुपता नहीं रेट जो पहले असरी साउस को डारिट किया कुमार वंगत अभिशेक जो हैं इसके पोडूसर तो फिलाल वही पोडूसर डिरेक्टर रहे हैं वही टीम हैं लेकिन एक्टर और एक्रेस अलग हो रहे हैं चेंज हो रहे हैं और जैसा कि पहले वाली मुवी में देखा होगा शौरफ शुकला जो थे में ऑपोजिट रोल क यह होंगे वह होंगे रितेश डेशूग आजे दोस्तों वह फिल्म निश्टी में पहले पोजेटीव रोल करते रहें और ही रोल में उन्हें काफी अच्छा रोल किया है पोजेटिव करेक्टर से में लेकिन कभी भी उनका सोलो मुवी जो बोल सकते हैं ना सोलो ऐसे करेक्टर काफी चलिए उनको कांग कांग काफी सार आ गया तो रेट टू में अब वह अजया दिवन के आपोजिक में आरहे हैं और इसकी शुटिंग आपको मुंबई में राजस्तान में दिली में और यूपी में यह सारी जगह पर शुटिंग होने वाली है और दोस्तों मैं बता दो कि इसकी कहानी भी ऐसी ही घुमेगी मतलब पूरे और इंडिया में रेड होगा उसके उपर पूरा फोकस किया गया तो कहानी भी पूरे और इंडिया का है किसी एक जुगर का नहीं है और मूवी का जो रिलिजिंग डेट है वो करिकरी 15 नौवमबर 2024 में इसी साल के नौवमबर महिमे में मूवी सिनेमा थेटर में लग जाए गी लेकिन उसके पहले आजय देवगन की दो पिच्चर और आनी है एक औरों में कहां दम था जो कि अप्रेल में ही आ जाएगा 26 अपरेल और 2024 को इसका डेट है इसके अपोजीट है पुनीत जो एक्ट्रेस है वो और दूसरा जो है सिंगम त्री इसका भी डेट 15 अगस के पास है करीना कपूर इसके अपोजीट में काम कर रही है बाकी उनका बहुत लंबा फेरिस है आजय देवगन का इस साल काफी देश में आए तो तीन-पिक्चर पठान जमान और डंकी कि तीन पिक्चर दोजाएज में और तीनों पिक्चर कुछ तो बहुत जाला कमाई के ज़ए पठान जमान और डंकी ने मतलब उतना कमाई नहीं कि अच्छी हिट होई गया इसके हिसाब से देखा जाए तो 2023 में बनाओ बनाओ कि बताओंगा कि आजय देखान की कितनी मुवी आ रही है और उसकी कहानी क्या है इसके अगर आप लोग कोई अगर चाहता है कि मैं इस पर बीडियो बनाओ तो नीचे जरू कॉमेंट बोक्स में लिग के बताइएगा मैं इसके ऊपर डेडिकेड़ बोई ले आपको यह वीडियो कैसा लगा कॉमेंट बोक्स में जरू बताइएगा फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी वीडियो में तब तक के लिए दन्यवाद